नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, ये वीडियो है बजट की, केंद्रीय बजट, जो 1 फरवरी 2022 को निर्मला सीतारमण ने अपना चौथा बजट पेश किया था, उसके बारे में इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। 2022-23 केंद्रीय बजट है ये। इसके एक दिन पहले आर्थिक सर्वेक्षण पेश होता है, लेकिन हम लोग वो बाद में पढ़ेंगे, पहले हम लोग केंद्रीय बजट के बारे में जानेंगे। कितने का पेश किया गया? Three nine point four five lakh crore का ये बजट पेश किया गया। बजट किस आर्टिकल में है? 112 आर्टिकल में है। राज्य का 202 में है। भाषण कितने मिनट का था? 91 मिनट का था। तो ये पूरा जो केंद्रीय बजट है उसको हम लोग मात्र एक पेज में देखेंगे, पूरा पूरा एक पेज में हम लोग देख लेंगे और सब सब कवर हो जाएगा। इस पेज में पूरा कवर है, पूरा बजट कवर है। तो सबसे चलिए स्टार्ट करते हैं जो बजट है। तो सबसे पहले अगर हम बजट की बात करें तो आर्टिकल आपको पता है 112 में है। सबसे पहले कब बजट पेश किया गया था? तो 1860 में। कब पेश किया गया था? 1860 में जेम्स विल्सन ने पेश किया था। आज़ाद भारत का पहला किसने पेश किया था? तो उन्नीस में आर के सनमुखम सेट्टी ने पेश किया था। और गणराज्य का पहला बजट 1950 सी डी देशमुख ने पेश किया। और सबसे ज़्यादा बार बजट पेश किया मोरारजी देसाई, लगभग 10 बार। और आर्टिकल आपको पता है 112 में है, 75 डेज के अंदर इसको पास होना होता है। ये एक धन विधेयक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आज़ाद भारत का 92वां बजट है और निर्मला सीतारमण ने इसको चौथा बजट पेश किया है। ये बजट पिछले साल की अपेक्षा 4.61 लाख करोड़ रुपए ज़्यादा है। ये बजट जो पूरा केंद्रित है वह अमृत काल इस बजट को घोषित किया गया। अमृत काल मतलब जो हम लोग इस समय चल रहा है 2022, ये आज़ादी का पचहत्तरवां वर्ष चल रहा है। तो आने वाले अगले 25 वर्ष टोटल मिला के 100 वर्ष जो होंगे, जो 25 वर्ष है, इसको हम लोग ने अमृत काल घोषित किया है। अमृत काल घोषित किया है अगले 25 वर्ष को। और राजकोषीय घाटा जो रहा है 6.9 परसेंट। चालू वित्त वर्ष में जो राजकोषीय घाटा रहा है वो 6.9 परसेंट जी डी पी का 2021-22 का। और जो 22-23 का राजकोषीय घाटा जो अनुमान लगाया गया है 6.4 परसेंट। जो मैंने बताया कि जो अमृत काल है जो आज अगले 25 वर्ष के लिए जारी किया गया है, जो पूरा बजट बनाया गया है वो अगले 25 वर्ष को ध्यान में रख के बनाया बनाया गया है। Bharat at the rate hundred.
तो जो अमृत काल है, इसमें चार प्राथमिकताएँ दी गई हैं। ये पूरा इसी पे ही पूरा जो बजट है केंद्रित है। पहला है पीएम गतिशील। पीएम गतिशील मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करना। सेकंड है समेकित विकास, मतलब सबका साथ सबका विकास। और थर्ड है उत्पादन संवर्धन एवं निवेश, सनराइज अवसर, ऊर्जा संक्रमण और जलवायु कार्य, ये एक ही है। चौथा लास्ट है निवेश को वित्तीय मदद। ये चार पॉइंट पे, ये चार प्राथमिकताएँ अमृतकाल की डिसाइड की गई हैं। अब बात करते हैं पीएम गतिशील। इसके बा इसके जो इंजन है, सात इंजन है। इसके, इसको बढ़ावा देने के लिए सात इंजन है, सात कारक हैं। कौन कौन से? सड़क, रेल मार्ग, हवाई मार्ग, विमानपत्तनम, माल परिवहन, जल मार्ग और लॉजिस्टिक अवसंरचना। तो ये जो है सात इंजन पे आधारित है पीएम गतिशील। इंफ्रास्ट्रक्चर को बना मतलब बनाना है इसमें। तो अगर कहें भारत की जो आर्थिक वृद्धि दर है वो है nine point two seven, nine point two seven ये चालू वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में। और जो बाईस तेईस में रहेगी वो आठ से एट पॉइंट फाइव परसेंट रहने का अनुमान है। तो जो हमने पीएम गतिशील की बात की, जो सात कारक है उसमें है सड़क। पहला कारक है सड़क। तो सड़क के तहत पच्चीस हज़ार किलोमीटर नेशनल हाईवे का विस्तार किया जाएगा। पूछा जाएगा कितने आ, कितने किलोमीटर तक नेशनल हाईवे का विस्तार होगा, तो पच्चीस सौ किलोमीटर तक। क्लियर। और अब पूछा जाएगा कि 400 वंदे भारत रेलगाड़ियाँ चलेंगी तीन वर्षों में। कितने वर्षों में? 300 वर्षों में 400 वंदे भारत रेलगाड़ियाँ चलेंगी, क्योंकि पीएम जो गतिशील है उसमें सात कारक, सड़क भी था, रेल मार्ग भी था। तो सड़क के तहत पच्चीस हज़ार किलोमीटर नेशनल हाईवे बनेंगे। और ट्रिपल पी मॉडल पर कुल कितने मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाने की घोषणा की गई है? चार। और कवच तकनीक स्टार्ट की जाएगी। कवच तकनीक क्या है कि अ, अगर एक अगर कोई ट्रेन इधर इधर से आ रही है, एक ट्रेन उसके विपरीत डायरेक्शन से आ रही है, तो दोनों ट्रेन जो है एक निश्चित निश्चित डिस्टेंस पे आकर रुक जाएँगे, लड़ेंगे नहीं। तो वही है कवच तकनीक। तो कवच तकनीक के तहत मतलब जीरो एक्सीडेंट की जो उनकी रणनीति है वो 2000 किलोमीटर तक उसका नेटवर्क बनाया जाएगा। वहाँ पे जो है ये पूरी व्यवस्था होगी कि एक्सीडेंट ना हो, जीरो एक्सीडेंट की। तो ये चीज़ें हो गई। और 2000 जो बाईस तेईस की जो बजट की जो प्राप्तियाँ हैं वो सबसे ज़्यादा जो प्राप्तियाँ हैं उदार और देता से है, पैंतीस परसेंट। पैंतीस परसेंट मतलब एक रुपये में पैंतीस पैसा किससे आएगा? उदार और देता से आएगा। सेकंड सबसे ज़्यादा आएगा जीएसटी से सोलह परसेंट। निगम कर और आय कर दोनों से पंद्रह परसेंट आएगा।
अब बात कर लें जो बजट में सबसे ज़्यादा खर्च कहाँ होगा। सबसे ज़्यादा जो हमने जो उधार लिया है उसका भुगतान करने में सबसे ज़्यादा खर्च होगा बीस पैसे। एक रुपये में कितने पैसे? बीस पैसे, बीस परसेंट। और सेकंड पे जो जो राज्यों का जो करो हिस्सा देना है, हमको जो टैक्स देना है राज्यों का, वो सत्रह परसेंट उसमें खर्च होगा। थर्ड नंबर पे जो केंद्र की जो स्कीम चलती हैं, योजनाएँ चलती हैं, उन पे पैसा खर्च होगा पंद्रह परसेंट। और रक्षा और सब्सिडी पर आठ परसेंट खर्च होगा। तो ये हो गया। अब क्या है पी एल आई क्या है? पी एल आई क्या है? प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम क्या है? इसके तहत चौदह सेक्टर में साठ लाख रोजगार दिए जाएँगे और तीस लाख करोड़ का अतिरिक्त उत्पादन किया जाएगा। भारतमाला जानते हैं, नेशनल हाईवे बनाना, सागरमाला जानते हैं, बंदरगाह बनाना। इस स्कीम में, इस योजना बजट में पर्वतमाला स्टार्ट किया गया। पर्वतमाला क्या है? पर्वतों पर रोपवे बनाना, मतलब नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम है। इसके तहत पर्वतों पर रोपवे बनाना, साठ किलोमीटर पर आठ रोपवे का विकास किया जाएगा। रोपवे क्या होता है? पर्वत पे जो लगा होता है, उस पर जो टैक्सी टाइप की लगी होती है, वो रस्सी के थ्रू जाती है, तो वही होता है रोपवे। तो ये पर्वतमाला जो है साठ किलोमीटर लंबी दूरी पे आठ रोपवे का विकास किया जाएगा। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं बजट में क्या कहा गया है। केन बेतवा लिंक परियोजना के तहत four four six zero five crore रुपए खर्च किए जाएँगे। केन और बेतवा इनको एक जो है नदी के द्वारा जोड़ा जाएगा। केन में बेतवा में बेतवा जो है बुंदेलखंड क्षेत्र में आता है, जो अधिक सूखा है, और केन नदी को जब बेतवा नदी से जोड़ दिया जाएगा तो यहाँ पे सूखे की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और यहाँ पे जो बाढ़ की समस्या है वो दूर हो जाएगी। तो इनके जो न, जो नदी से जोड़ा जाएगा इनके बीच में है पन्ना टाइगर रिजर्व, इनके बीच में ये। तो ये जो ये ये जो न्यू ये आए कहाँ से? ये अमृत, ये जो है अटल बिहारी वाजपेयी ने सबसे पहले जो अमृत क्रांति शुरू की थी उसके तहत नदी जोड़ो परियोजना स्टार्ट हुई थी। तो वहीं से जो पहला कंसेप्ट आया केन बेतवा लिंक परियोजना का, तो ये जो है केन और बेतवा जोड़ी जाएंगी, इस बजट में बताया गया है। इसके तहत 9.08 लाख हेक्टेयर ज़मीनों को सिंचाई की सुविधा मिलेगी। अगला देखते हैं, जो 2023 को बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया है इस बजट में, और दाल को 2016 सोलह को जो दाल का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया गया था। पीएम ई विद्या योजना क्या है? पीएम ई विद्या योजना, इसके तहत जो दुनिया भर के जो तमाम विश्वविद्यालय हैं दुनिया भर के सौ लगभग टॉप हंड्रेड विश्वविद्यालय, उनका जो डाटा है इसके पास उपलब्ध होगा पीएम ई विद्या योजना के पास। जो तो ये पहले क्या था, एक कक्षा एक चैनल था, अब क्या है, बारह चैनल के स्थान पर दो सौ चैनल कर दिया गया है। तो दो सौ चैनल पर दिखाया जाएगा पीएम ई विद्या योजना। और इसी के तहत पीएम ई विद्या योजना के तहत एजुकेशन में डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। जब डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी तो टीचर डिजिटली माध्यम से पढ़ाएँगे। पीएम डिवाइन क्या है? पीएम डिवाइन क्या है? एन ई मतलब नॉर्थ ईस्ट, इसमें क्या है, नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है। पीएम डिवाइन में क्या है, नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है। किसके द्वारा? उत्तरी पूर्वी परिषद के द्वारा नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है, पीएम डिवाइन। नेक्स्ट है जीवन ग्राम परियोजना क्या है? जीवन ग्राम परियोजना क्या है? विटरेंट विलेज प्रोग्राम क्या है? मतलब इसमें जो उत्तरी सीमा है, उत्तरी सीमा, जो उत्तरी सीमा है, इसके जो किनारे जो गांव बसे हुए हैं सीमावर्ती इलाकों में, उसका विकास करना, वो क्या है, जीवंत ग्राम परियोजना, विवरेंट विलेज प्रोग्राम, ये हो गया। अब जो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक हैं वो जो है पचहत्तर जिलों में, वो पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट स्थापित करेंगी। जो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक हैं वो पचहत्तर जिलों में पचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट स्थापित करेंगे, ये हो गया। अब नेक्स्ट है डिजिटल परिसंपत्तियां, क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल करेंसी, वर्चुअल परिसंपत्तियां या आभासी परिसंपत्तियां, कितना टैक्स कर दिया गया है, तीस परसेंट कर दिया गया है। आरबीआई जारी करेगा क्या, डिजिटल रुपया जारी करेगा। डिजिटल यूनिवर्सिटी की भी स्थापना की जाएगी। पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख घरों का निर्माण किया जाएगा। रैंप प्रोग्राम क्या है? रैंप प्रोग्राम क्या है? आर ए एम पी, इसमें एम का मतलब होता है एम एस एम ई। तो यह प्रोग्राम लघु, सूक्ष्म, लघु एवं माध्यम संबंधी, मध्यम संबंधी का विकास करना है। रैंप प्रोग्राम में एम एस एम ई का विकास करना है। एल आई यू का I P O आएगा, एल आई सी का I P O आएगा। L I C I P O मतलब कि in initial public offer, I P O initial public offer मतलब कंपनी का शेयर जनता खरीद सकती है। तो एल आई सी के हेड हैं एम आर कुमार। स्थाप उन्नीस सौ छप्पन एक्ट के तहत स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है। मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनबाड़ी, पोषण 2.0 का संबंध है महिला और बच्चों के विकास से संबंधित है। जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए या जैविक खेती कहें या कहें रसायन मुक्त प्राकृतिक खेती, इसको स्टार्ट किया गया है गंगा नदी के किनारे पाँच किलोमीटर कॉरिडोर से। इसका स्टार्ट किया गया जैविक खेती को बढ़ाने देने, बढ़ावा देने के लिए। पहला चरण कहाँ से स्टार्ट किया गया है? गंगा नदी के किनारे पाँच किलोमीटर कॉरिडोर से स्टार्ट किया गया। इनकम टैक्स में कोई बदलाव नहीं किया गया है। जीरो से ढाई लाख तक कोई टैक्स नहीं, ढाई से तीन के बीच में पाँच लाख पाँच परसेंट, तीन से पाँच के बीच में पाँच परसेंट, पाँच से दस के बीच में बीस परसेंट, दस प्लस के दस प्लस लाख के ऊपर तीस परसेंट का जो पहले था इनकम टैक्स वो लगता था। इसमें है कि साठ प्लस अगर आप कोई बंद है, साठ प्लस सीनियर सिटीजन, तो उसके ऊपर कोई टैक्स नहीं देना पड़ेगा ढाई से तीन लाख के बीच में। और इससे साठ से अस्सी के बीच में सीनियर सिटीजन आता है और अस्सी plus super super senior citizen आता है। तो ये हो गया। और फाइव जी स्टार्ट की जाएंगी। कोऑपरेटिव टैक्स जो है वो अट्ठारह परसेंट से घटा के पंद्रह परसेंट कर दिया गया है इस बजट में। और 2025 तक सभी गांव में ऑप्टिकल फाइबर बनाए जाएंगे। और रक्षा मंत्रालय के लिए बजट पेश किया गया है five two five one six six point one five crore आवंटन किया गया रुपये इतना। और रेल मंत्रालय के लिए one four zero three six seven point one five जो है करोड़ रुपए आवंटन किया गया है। तो ये पूरा बजट ख़त्म हो गया, एक पेज में पूरा बजट ख़त्म हो गया है, मात्र तेरह मिनट में पूरा बजट ख़त्म हो गया है। फिर से समझते हैं पूरा, फिर से ओवरव्यू लेते हैं। बजट क्या है? पूरा बजट केंद्रित है अमृत काल पे। अगले आने वाले 25 वर्षों को ध्यान में रखते हुए यह बजट बनाया गया है। अगले 25 वर्षों को ध्यान में रखते हुए यह बजट बनाया गया है अमृत काल के तहत। ये 25 अमृत काल, अमृत काल में कितनी प्राथमिकताएं हैं? चार प्राथमिकताएं हैं। कौन कौन सी चार प्राथमिकताएं हैं? पीएम गतिशील योजना, पीएम गतिशील, समेकित विकास, उत्पादन संवर्धन एवं निवेश, सनराइज अवसर, ऊर्जा संरक्षण और जलवायु कार्य। लास्ट है निवेश को वित्तीय मदद। फिर है पीएम गतिशील योजना को बढ़ावा देने के लिए सात कारक हैं। सात कारक कौन कौन से बता चुके हैं आपको, सड़क है, रेल मार्ग है, हवाई मार्ग है, विमान पत्तनम है। इस तरह सात कारक हैं पीएम गतिशील को बढ़ावा देने के लिए। तो सड़क में क्या है, पच्चीस पच्चीस हजार किलोमीटर तक नेशनल हाईवे का विकास करना है। अगले तीन वर्षों में 400 वंदे भारत रेलगाड़ियाँ चलेंगी। कवच तकनीक सामने से आमने सामने से ट्रेन आया नहीं तो लड़ेंगे नहीं, वो है कवच तकनीक के तहत 200 किलोमीटर का जो है नेटवर्क बिछाया जाएगा। और सबसे ज़्यादा प्राप्तियाँ कहाँ से आती हैं और सबसे ज़्यादा खर्च कहाँ से होते हैं, ये भी आपको बता दिया है। पीएलआई क्या है, प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम के तहत 60 लाख रोजगार दिए जाएंगे, 60 लाख रोजगार दिए जाएंगे जब चौदह सेक्टरों में, और 30 लाख करोड़ का अतिरिक्त उत्पादन किया जाएगा। पर्वतमाला क्या है, 60 किलोमीटर लंबाई में आठ रोपवे का विकास करना है, यह है पर्वतमाला, पर्वतों पर रोप, वो रोपवे का विकास करना है। केन बेतवा लिंक परियोजना आपको बता दिया है। तो इस तरह ये पूरा बजट आपका खत्म हो गया है। आरबीआई जो है डिजिटल रुपया जारी करेगा, डिजिटल परिसंपत्ति पे तीस परसेंट लगेगा, डिजिटल यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। रैंप प्रोग्राम संबंधित है एमएसएमई ने, एलआईसी ने आईपीओ जारी किया है। जैविक खेती को बढ़ावा स्टार्ट कहाँ से किया जाएगा? गंगा नदी के किनारे पाँच किलोमीटर कॉरिडोर से स्टार्ट किया जाएगा। तो ये आपका जो है जीवन ग्राम परियोजना क्या है? जीवंत ग्राम परियोजना, उत्तरी सीमा पर जो सीमावर्ती गाँव का विकास करना है। पीएम डिवाइन क्या है? नॉर्थ ईस्ट का विकास करना है। पीएम ई विद्या योजना क्या है? इसके तहत 200 जो है नए चैनल खोले जाएंगे। पहले 12 चैनल थे, अब 200 चैनल का विकास किया जाएगा। जो टॉप विश्व की जो टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटी है इसके अंतर्गत आएंगी। और बाजरे का अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया है 2023 को। ये पूरा हमारा बजट हो गया।